देश यह है कि हमारे कंपणी में एक मोहित कुमार नाम का इंपलोई काम करता था जो हमारे हाँ एडिशनल डिरेक्टर के पत्पे था लगवग 2018 से इस कंपणी में था फिसेंटली घटना यह हुआ कि 26 तारी को वह हमारे ओफिस आया और हमने उसे बुलाया था एक कॉंट्रेक क Expect को देदेने के लिए लेकिन यहांसे वह पैसा तो लेके गया ले जाने के बाद उसको उसने कॉंट्रेक्टर को दिया नहीं और 27 तारीक को हम लोगों ने उसके बहुत कॉल किया, बहुत सरा फोन किया, पूरे कमपनी के लोगों ने उसको कॉल किया, कॉल पीक नहीं किया, उसने सिर्फ एक मैसेज जॉब कर दिया, कि मैं ओफिस नहीं आँगा, मैं जॉब छोड़ दिया हूँ, उसके बास हम लोग हैं कि उसके बाद फिरलगों किरने की कॉसिश कि लेकिन उसने हैं को कॉछ का जबाब नहीं नहीं थी, यह पिदूर तो लास्ट में हम लोगों ने क्या किया कि कोतवाली थाना में उनके किलाब एक प्राथमिकी दर्ज की है इसलिए दर्ज की है कि वो कंपनी का एक तो चार लाख नमबे हजार रुपे यहां से लेके गए पांच लाख रुपे उन्होंने मेरे हां से लोन लिया हुआ है लगव किनरीं सीम काड को में का इक आईक टेटा साथ ततों लृटा में टेटाएं दो रजिस्टर यह और सार्य अन्होंने ले लिया कर के छुपा करके रखा हुआ है आप इसे यही बहुत सारी चीजे सुनने में आ रही हैं तो प्रेस कांफरेंस के माध्यम से मैं अपने सारे कस्टमर्स को जो भी हमारे क्लाइंट्स है उनको भी यह बताना चाहता हूं कि मिस्टर मोहित कुमार को कंपणी ने टर्मिनेट कर दिया है उनको एक रूपया भी देने की अवसकता नहीं है अगर किसी भी तरह का कोई भी ट्रांजेक्शन करना वो डाइरेक्ट कंपणी में आकर के ही करें क्योंकि वो किसी का फोन में रिस्पोंस कर रहे हैं कोतवाली थाना से भी लोग उनको वो ट्रेक करने की कोशिस कर रहे हैं लेकिन वो कहीं नहीं मिल रहे हैं तो हमार से साइर से निवेधन हैं सारे ग també हमकरों गुद्धेक्ट करने की कोशिस करते हैं तो एक बर हमें वी सुचिंग 4 नहीं करें humble आसन से ही है कि उनको हमको निया दिलाया जाए जो भी मेरा ुश्राइद से मैं सबसे बरा लेप्टॉप है कंपनी का बूलेट है यह सारी चीजें जो है कंपनी का पैसा जो है देखें कंपनी का पैसा जो होता है वो मेरा नहीं होता यह कुरुपया जो होता है वो सारे हमारे क्लाइंट्स के होते हैं और क्लाइंट्स का यह कुरुपया भी बरबाद होता है तो बहुत तकलीफ की बात है क्योंकि एक रुपिया वह बहुत पसीना से मेनद करके और प्रोजेक्ट में लगाते हैं या किसी भी कंपनी में तो हम चाहते हैं कि वह भी पैसा मेरा जल्द से जल्द वापस हो ताकि कहा है उसका नाम है मोहित कुमार गुपता अभी वह आपके महेश नग है किरन गुपता वह सेविका जोलर्स में सेल्समें के पद पर काम कर रही है वह भी गलत तरीके से जवाब दे रही है वह एक बार वी बातों को सुनने के लिए तयार नहीं है है पहुत गलत तरीके से वह जबाब दर यह थाना ने वह उनसे कुश्टन करने की कोशिश की आ से बात करने की कोशिश की उनको भी उसाही तरकी से जवाब नहीं दे रही है कि कब सबसे कॉंटेक्ट नहीं हो पा रहा है उनसे 26 तारीक को यहां से वह पैसा लेके गया है छे वजे सामने सुबह में उन्होंने जब आठ वज के कुछ मिनट पर उनका मैसेज आया है कि मैं क कमपनी छोड़ दिया हूं तो मैंने कॉल बैक करना स्टार्ट किया तो कोई कॉंटेक्ट नहीं हुए अहम डाटा जो मोहित के पास एक कंपनी का वह अभी तक नहीं पहुंचाया जा रहा है इसे कंपनी को नुक्सान की तो हो सकते बिलकुल मेरे कहने का मतलब भी वही है मैं मैंने अभी यही बात बोला कि सबसे जरूरत है जो मेरे कंपनी का डाटा है मेरे क्लाइंट का पुरा डीटेल से वह मेरे को चाहिए प्रसास और और न्याले और आप लोग से भी निवेदन है कि किर्पयाकर ऐसा कोई उपाय करें जिससे मेरे पुरा कंपनी का डाटा मेरा क मेरे कि किट्ना किस्टर्मर हुए कर्शामा बहुत सारे हैं ठीक है ना वह कंपनी का जो रजिस्टर था और फाइल वह सब ले करके चला गया है ठीक है और सारे कंपनी का टेलफोन नंबर वह अग्रा सब कुछ है उसे यह फिया मैने ढ़त किया ताइस को मैंने टर्मिनेट क स नई पहलों कि अप्रेल्वेक्स एक क्लाइट से पैसा मंगवाय था फिर मैं पजास एरुपया तो समय मैंने उनको डाटा था तो उसने रिजाइन किया पैसा तो फिर मेरे तुम पांच लाग रुपर लोन और सारे नौ लाख रूपर रवांस है वह तुम जमा कर दो तब हम तुमको रिलीव कर देंगे अपरेल में ठीक है ना लेकिन उसने बोला कि नहीं सर एम कंटिन्यू करेंगे कहीं कोई दिकत नहीं है आज के बाद गलती नहीं करेंगे इसे कुछ दिन से हम लोग को लग रहा था उसकी एक्टिवीटी सही नहीं लग रही थी मेरे को क्या हमारे पूरे ऑफिस के इंपलोई से भी पूछिएगा कहीं ना कहीं उसकी एक्टिवीटी तवरी बहुत चेंज लगा चेंज नजा लागा प्रसासन का होगा न्याले का होगा प्रसासन तो उनकी मा से भी पूछताच कर रही है लेकिन साथ हमको नहीं लग रहा कि फिर बेक मिल पारा है वाकिया कर रहे तो प्रसासन लेटर रही है जो मैंने उनको 27 तरीको टर्मिनेट किया था और च्वर्च छोट्वा रनीचें रनीचें अबूम केरे प्रसासन नहीं जरुदाद़ कर रही है।